विहार में कुल लोग सभा निर्वाचन क्षित्रों की संख्या है 40 और इसमें से एक सीट है किशन गंज मुस्लिम बहुल सीट है किशन गंज? वियाईपी उमिद्वारों की पसंदीडा सीट ये मानी जाती रही है किशन गंज लोग सभा सीट परामपरागत रूप से विपक्षी डल खास तोर पर कॉंग्रस का गड़ मानी जाती रही है चलिए समझते हैं क्यों कहते हैं इसे हॉट सीट क्या है यहाँ पर सियासी समिकरण? सबसे पहले जान लीजे किशन गंज का महत्व क्या है ये इलाका एक समय जूट की खेती के लिए जाना जाता था किशन गंज बिहार में एक मात्र जिला है जहां चाय की बागान है लगभग 10,000 हेक्टियर में चाय बागान पहले हैं केला और अननास बड़े पैमाने पर होता है किशन गंज जिले में सोनपूर के बाद सबसे बड़ा पशू का मेला लगता है जो कभी एश्या का सबसे बड़ा पशू मेला के रूप में प्रसित था प्रत्याशी पर आ जाते हैं महागटबंधन में किशन गंज लोगसभा सीट कॉंग्रस के खाते में आई है और पार्टी ने एक बार फिर से मौजूदा सांसर डॉक्टर मोहमद जावेद आजाद को ही टिकेट दिया है वहीं एंडिये में ये सीट आई है जेडियो के खाते में और पार्टी ने मुजाहिद आलम को उमिद्वार बनाया है अब बात करते हैं सीट के इतिहास की किशन गंज लोगसभा सीट में 68% मुस्लिम मतदाता है 1957 से 2019 तक 16 लोगसभा चुनाओं में 9 बार इस सीट पर कॉंग्रस का कबजा रहा बीजीपी को सिर्फ एक बार 1999 में मौका मिला जब त्रीकोडी मुकाबले में शेहनवाज हुसेंद जीते पिशले तीन चुनाओं से कॉंग्रस ही एजसी जीती रही है और दिल्चस्प बात यह है कि 2019 की लोगसभा चुनाओं में बिहार की 40 में से महागडबंधन का सिर्फ किशन गंच लोगसभा सीट पर ही कबजा हुआ था जाती समय करण पर आते हैं किशन गंच लोगसभा सीट में 16 लाक वोटर्स हैं अर्सट फीजदी मुस्लिम वोटर्स हैं और हिंदू वोटर्स की संख्याएं 31 वीजदी के आसपास हैं और अन्य 0.34 फीजदी हैं अब आते हैं इस पर कि कब होना है इस पर चुनाओ 26 अपरेल को इस पर वोटिंग होनी है तो यह खबर आपको कैसे लगी हमें जरूर बताईएगा कामेंट बॉक्स के जरीए इस तरह के तमाम खबरों से अपडेट रहने के लिए लाइक कीजिए शेर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए इंडिया टीवी